नमस्कार देवी और देवता, मैं जीत आपका स्वागत करता हूं आपके अपनी चैनल computer Baba पर। आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं और ये जुड़ा हुआ है angular में एक फेमस एरर के साथ जिसका नाम है expression change after it has been checked. देखिए ये वाला जो एरर है ये बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल सा एरर है, समझ में नहीं आता कि एरर क्यों आया और बहुत बार आ जाता है ये एरर। हम लोग को डीबग करना ही बहुत मुश्किल होता है इस एरर को। तो इस वीडियो में हम लोग यही समझने की कोशिश करेंगे कि एरर एक्चुअल में आता ही क्यों है, angular इस एरर को क्यों थ्रो करती है और ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है angular के लिए और हमारे लिए भी। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि आज की वीडियो देखने के बाद आपको एक ऐसा ज्ञान मिलेगा जो आपकी मदद करेगा बहुत सारी सिचुएशंस में और आपको अलग से शाइन आउट भी करोगे आप अपने करियर में। तो आइए चलते हैं और इस टॉपिक को समझते हैं। मैं आ चुका हूँ अपने वी एस कोड में। मेरे पास एक हेलो नाम का कंपोनेंट है, सिंपल सा एक कंपोनेंट मैंने बनाया है। इसके अंदर इसकी टी एस फाइल में मैंने नेम लिया है, कैन एक नाम की प्रॉपर्टी ली है और इंप्लीमेंट किया आफ्टर व्यू यूनिट को। फिर इसके बाद मैंने क्या किया, एच टी एम एल में हेलो दिखा रहा हूँ, नेम दिखा रहा हूँ और एक एन जी इफ की बाइंडिंग लगाई कि अगर कैन ट्रू होगा तो वो सर दिखाएगा। टी एस में यहाँ पे मैंने क्या किया है, एन जी आफ्टर व्यू यूनिट के अंदर नेम की वैल्यू जो है वो चेंज कर दी है। तो यही चीज़ बनेगी कारण जो हमें expression change after it has been check का एरर देगी। तो ब्राउजर में आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास हेलो प्रिंट हो गया और विनय भी प्रिंट हो गया जो मैंने अपडेट किया था। लेकिन एक एरर भी आ गया जो कह रहा है कि Expression चेंज, यहाँ पे दिखा रहा है कि प्रीवियस वैल्यू अजीत थी और करंट वैल्यू उसकी विनय हो चुकी है। ऐसा क्यों हुआ, ये एरर क्यों आया? देखिए इस एरर को समझने के लिए हमें जानना होगा कि angular जो है वो किसी व्यू को कैसे कंपोज करती है और ये व्यू को कंपोज करने वाली जो प्रोसेस है किसी भी कंपोनेंट के लाइफ साइकिल जो हमारे Phases होते हैं उसके साथ जुड़ी हुई होती है। यहाँ पे एक वेरिफिकेशन लूप जो है angular चलाती है जिससे पता करती है वो कि भाई जो हमारा व्यू है वो स्टेबल है कि नहीं है, और ये सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट मोड में होता है, प्रोडक्शन मोड में नहीं होता है। तो आइए इस पूरे मैकेनिज्म को मैं आपको समझाता हूँ कि angular इस चीज़ को कैसे परफॉर्म करती है। देखिए angular में जो हमारे पास कंपोनेंट होता है वो कुछ Phases से गुजरता है और इसी चीज़ को लाइफ साइकिल प्रोसेस बोलते हैं किसी भी कंपोनेंट की। सबसे पहली चीज़ उसमें क्या होती है, ViewData और ViewDefinition को क्रिएट करना। ViewDefinition और ViewData क्या चीज़ है, इस चीज़ को मैंने एक वीडियो में समझाया हुआ है, आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दिया हुआ है। एक्चुअल में ViewData होता क्या है, उसमें कुछ नहीं, कंपोनेंट की इन्फॉर्मेशन होती है कि कौन कौन सी बाइंडिंग है, कहाँ कहाँ पे है, नोड्स क्या क्या हैं और भी कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, पर हम सारी पे ध्यान नहीं देंगे, हम सिर्फ और सिर्फ बाइंडिंग्स पे फोकस करेंगे। देखिए दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है हमारे पास, javascript। javascript में हमारे पास इवेंट लूप नाम की चीज़ होती है और उसके अंदर एक मेन स्टैक होता है जिसके अंदर हमारा सारा जो भी कोड है वो एग्जीक्यूट हो रहा होता है। एग्जाम्पल के लिए फंक्शन ए को आपने कॉल किया, फिर उसके बाद फंक्शन बी को कॉल किया, तो पहले क्या होगा, स्टैक में फंक्शन ए चला जाएगा, उसकी वर्किंग कंप्लीट होगी, फिर वो हट जाएगा, फिर स्टैक में फंक्शन बी आ जाएगा, उसकी वर्किंग पूरी होगी, वो हट जाएगा। तो इस तरीके से line by line line by line execute होता है सिंक्रोनस हमारा जो कोड होता है मेन स्टैक के अंदर। अब इसी चीज़ मेन स्टैक के अंदर ही angular का कोड भी ऑफकोर्स एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि angular क्या है, javascript का ही तो फ्रेमवर्क है, तो जितनी भी चीज़ें हैं लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट हो रही हैं या फिर फंक्शंस की कॉल हो रही है, वो सब कुछ मेन स्टैक में ही जाएंगी। तो दो इंपॉर्टेंट बात मैंने यहाँ पे आपसे डिस्कस की। पहली चीज़ तो कि ViewData बनेगा जिसमें बाइंडिंग्स की इन्फॉर्मेशन रहेंगी, और दूसरा सारी चीज़ जो भी angular की एग्जीक्यूट होंगी वो मेन स्टैक में लाइन बाय लाइन कह सकते हो आप, या फिर जो भी फंक्शन कॉल हो रहे हैं वो जाते रहेंगे। तो सबसे पहले हम ViewData प्रिपेयर करते हैं। मेन स्टैक में हमने ViewData डाल दिया। ViewData में क्या क्या चीज़ आएंगी, हमारे पास दो तरह की बाइंडिंग है, एक तो है नेम नाम की बाइंडिंग और एक है एन जी इफ़ की जो बाइंडिंग हमने कैन के साथ लगाई हुई है। तो बाइंडिंग काउंट दो हैं और दो हमारे पास नेम और कैन नाम के वेरिएबल है। ठीक है जी, इसकी इन्फॉर्मेशन हमने स्टोर कर ली, पूरा बन गया। फिर उसके बाद अगला क्या जाएगा मेन स्टैक में, फर्स्ट टेम्पलेट रेंडरिंग होगी, मतलब इनिशियली टेम्पलेट रेंडर करेगी। अगली चीज़ क्या, अपडेट इनपुट प्रॉपर्टीज़ की, अगर कोई कंपोनेंट इसको इनपुट प्रॉपर्टीज़ भेज रहा है तो ये वो एन जी ऑन चेंजेस वाला जो है वो काम करेगा यहाँ पे। फिर इनिशियलाइजेशन कंप्लीट हो जाएगी। फिर उसके बाद प्रोजेक्टेड कंटेंट इनिशियलाइज होंगे, फिर आफ्टर जो हमारे कंटेंट checked वाला जो हुक होता है वो कॉल होगा। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट और जो ध्यान देने वाली चीज़ है वो आती है हमारे पास। यहाँ पे एक फेज़ होता है जिसका नाम है सेट एग्जीक्यूट बाइंडिंग और दूसरा क्या है रिफ्रेश व्यू या फिर जो भी हमें डोम में दिखाना है। सेट एग्जीक्यूट बाइंडिंग में क्या होता है, जोन जोन सी भी बाइंडिंग है उनको उनको सेट करो और एग्जीक्यूट करो, ठीक है। फिर उसके बाद डोम में दिखा दो, ये चीज़ होती है। तो इस केस में तो सिर्फ हमारे पास दो ही बाइंडिंग है, नेम और कैन वाली। तो सबसे पहले नेम पे जाएगा, यहाँ पे ऑर्डर भी मैटर करता है। सबसे पहले नेम क्योंकि डिफाइन था तो उसकी वैल्यू को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है जी। क्या वैल्यू थी उसकी, अजीत थी, उसको अपने पास एग्जीक्यूट करके डोम में दिखा देगा। फिर उसके बाद क्या होगा, अगली जो चीज़ है कैन की क्या है, फॉल्स है, तो वहाँ पे तो मतलब बाइंडिंग एग्जीक्यूट हुई तो सर नहीं दिखाएगा वो, ठीक है जी। अब आगे क्या आता है यहाँ पे लॉकिंग। लॉकिंग मैकेनिज्म में क्या करती है angular कि ठीक है जी, अब मेरा व्यू पूरी तरीके से कंपोज हो चुका है, ये ट्रुथ है मेरे लिए, लॉक कर देगी वो उस स्टेट को कि भाई यही रहना चाहिए। इसके बाद आप रिस्ट्रिक्टेड हो, दोबारा से चीज़ों को अपडेट नहीं कर सकते हो। और इसी चीज़ को बोलते हैं यूनिडायरेक्शनल फ्लो, कि एक ही डायरेक्शन में वो चीज़ें चल रही हैं और इस लॉकिंग पॉइंट के बाद आप रिस्ट्रिक्टेड हो, नहीं कर सकते अपडेट जो भी हमारा व्यू में है उसको वो ट्रुथ नहीं मानेगा, स्टेबल स्टेट नहीं मानता है, ठीक है जी। अब सेट और एग्जीक्यूट व्यू क्वेरीज, यहाँ पे अगर व्यू चिल्ड्रन है, व्यू चाइल्ड है, यहाँ पे वो क्वेरीज एग्जीक्यूट होती हैं, इस केस में नहीं है कोई। फिर आता है व्यू इनिशियलाइज्ड, ठीक है जी। इस व्यू इनिशियलाइज्ड में हमने क्या कर दिया, ngAfterViewInit वाले में दिस डॉट नेम के साथ विनय को सेट कर दिया। उसने क्या किया, अपडेट तो कर दिया डॉम में, ठीक है जी, अपडेट यहाँ पे कर दिया है। अब व्यू इनिशियलाइज्ड हो गया, यहाँ पे लाइफ साइकिल जो हमारे थे कंप्लीट हो गए। अब इसके बाद angular एक चीज़ चलाती है जिसका नाम होता है वेरीफाई व्यू या फिर वेरिफिकेशन लूप, कि भाई जो मेरी स्टेट थी, जो मैंने लॉक की थी, क्या वही स्टेट मेंटेन करके रखी गई है कि नहीं रखी गई है। और ये सिर्फ और सिर्फ डेवलपमेंट मोड में होता है। अब वेरिफिकेशन रन में क्या होगा, बारी बारी से angular क्या करेगी, इन Phases के ऊपर से इटरेट करेगी और फिर बाइंडिंग्स को चेक करेगी कि देखो नेम की बाइंडिंग पिछली बार अजीत से सेट थी, अब की बार मैं एग्जीक्यूट करके देखती हूँ क्या ये, इस बार तो आ रही है विनय, तो यहाँ पे हमारा क्या हो गया, क्रॉस लग गया। मतलब कि अब angular कहेगी नहीं नहीं नहीं, मैंने जो लॉक की थी स्टेट व्यू की वो तो थी नेम अजीत, पर आपने तो विनय कर दिया यहाँ पे, ये स्टेट खराब है। कैन को चेक करेगी, कैन पिछली वैल्यू फॉल्स थी, अभी भी फॉल्स ही है, तो मतलब सही है। तो यहाँ पे उसने नेम को देखा तो इसीलिए उसने बोल दिया कि भाई expression change after it has been check, कि भाई पहले मैंने चेकिंग कर चुका था, लॉक कर दिया था, अब आपने ये कैसे चेंज कर दिया, ये तो अलाउड नहीं है angular में। ऐसा क्यों अलाउड नहीं है, देखिए इसके बहुत सारे कारण हैं, वो भी मैं आगे आपको जाके बताऊंगा।
पहले आपको इतना क्लियर हो जाना चाहिए। अब वेरिफिकेशन रन कंप्लीट हो गया, मेन स्टैक फिर से खाली हमारे पास यहाँ पे हो गया है। देखिए इस एरर को फिक्स करते हैं और फिर मैं आपको बताऊंगा कि वो अब क्यों नहीं दे रहा है Angular वो वाला एरर एक्सप्रेशन चेंज वाला। मैंने क्या किया, सेट टाइम आउट में इसको डाल दिया this dot name equal to Vinay, और यहाँ पे आप टाइम देना चाहो तो दे सकते हो, वैसे उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है। क्यों नहीं फर्क पड़ता है मैं अभी बताने वाला हूँ आपको, एक बार इसको चला के देखते हैं। तो अब की बार एरर नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है इस बार एरर, इसी चीज़ को मैं अब आपको समझाऊंगा। एक चीज़ और बताता हूँ कि यहाँ पे सेट टाइम आउट की बजाय मैं ये भी कर सकता था, मैंने प्रॉमिस डॉट रिजॉल्व के अंदर इस चीज़ को करके डाल दिया दिस डॉट नेम को, तो अगर आप देखें तब भी एरर नहीं आ रहा। अब ये ऐसा क्यों हुआ, इस चीज़ को जानने के लिए हमें समझना पड़ेगा javascript के मैकेनिज्म को, यानी इवेंट लूप को समझना पड़ेगा कि इवेंट लूप कैसे काम करता है javascript में। फिर उसके बाद मैं कनेक्ट करूँगा उस इवेंट लूप को, ये जो हमारा यूनिडायरेक्शनल फ्लो था, जो Angular का वेरिफिकेशन और ये सब चीज़ थी, उसके साथ कनेक्ट करने वाला हूँ। आइए समझते हैं इवेंट लूप को। इवेंट लूप javascript में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कोर पार्ट है किसी भी javascript इंजन का, और इसका सिंपल से इतना काम होता है कोड को एग्जीक्यूट करते रहना। देखिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। पहला जो कंपोनेंट है मेन स्टैक, इसका सिंपल इतना काम है जो जो भी इसमें आइटम भरते जा रहे हैं उनको एग्जीक्यूट करते रहना, ठीक है जी। फिर होता है टास्क या फिर जॉब क्यू। वैसे तो दो अलग अलग क्यू होती हैं, लेकिन समझाने के लिए मैंने इसको एक कर दिया है। इसमें क्या है, जो भी हमारे टाइम आउट्स के कॉल बैक आते हैं या प्रॉमिस के कॉल बैक होते हैं, जितने भी वो असिंक्रोनस वाले या जो बाद में शेड्यूल की हुई चीज़ें होती हैं उनके कॉल बैक्स को रखता है। और जब मेन स्टैक फ्री हो जाता है तो इवेंट लूप क्या करता है, यहाँ से निकाल देता है चीज़ को और पुश कर देता है मेन स्टैक में कि भाई ठीक है अब क्या करो, इस चीज़ को एग्जीक्यूट करो। एक चीज़ और होती है वेब एपीआई मॉड्यूल, जैसे टाइम आउट्स हो गए, इंटरवल हमारे पास हो गए, इन और प्रॉमिस हो गए, या फिर असिंक वाले जितने भी शेड्यूल वाली चीज़ें होती हैं प्रोवाइड करता है ये मॉड्यूल। और इसका काम होता है उन चीज़ों को अपने पास रखते रहना जब तक कि प्रॉपर उनका टाइम ना आ जाए या जब तक वो कंप्लीट ना हो जाए, तब तक ये उन्हें इवेंट क्यू में नहीं भेजता है, मतलब कि उस टास्क या फिर जॉब क्यू में नहीं भेजता। जैसे ही टाइमर पूरा हुआ या फिर डेटा आ गया असिंक्रोनस वाला, तो ये सीधा डाल देता है टास्क क्यू में। फिर इवेंट लूप चेक करता है, अच्छा भाई मेन स्टैक फ्री है तो मैं क्या करूँगा, टास्क क्यू में से निकाल दूंगा और मेन स्टैक में डाल दूंगा उसको एग्जीक्यूट करने के लिए। एग्जाम्पल के लिए मेरे पास यहाँ पे सबसे पहले है कॉन्सोल लॉग स्टेटमेंट, फिर है सम वाली, फिर है सेट टाइम आउट और फिर उसके बाद कॉन्सोल लॉग। तो सबसे पहले क्या होगा, कॉन्सोल लॉग हेलो, वो मेन स्टैक में गया, ठीक है जी, एग्जीक्यूट हुआ, हटा दो। फिर सम वाले को कॉल हुआ, सम वाले को एग्जीक्यूट किया, हटा दिया। Set time out, set time out से क्या होगा, कॉल करेगा सेट टाइम आउट को और वो एक सेटअप कर देगा वेब एपीआई मॉड्यूल को, बोलेगा भाई इस टाइमर पे आपको ये कॉल बैक जो है वो करना है, ठीक है जी। ये काम वो वेब एपीआई मॉड्यूल में चला गया। अगला क्या कॉल है, कॉन्सोल लॉग वर्ड, ठीक है जी, कॉन्सोल लॉग कर दिया। फिर इसके बाद मेन स्टैक जो है वो एम्प्टी हो जाएगा और इसी चीज़ को बोलते हैं वन टिक, वीएम का वन टिक, मतलब कि एक बार जब पूरा मेन स्टैक खाली हो जाता है तो वन टिक कंप्लीट हो चुकी है हमारे पास, ठीक है जी। और ये Angular में बहुत इंपॉर्टेंट टर्म पड़ने वाली है आगे जाके, इसी को बोलते हैं वन टिक साइकिल।
अब जब टाइमर कंप्लीट हो गया उसने क्यू में डाल दिया। इवेंट लूप का काम क्या है कि अगर मेन स्टैक खाली है तो वो क्या करेगा, वो टास्क क्यू में से वो वाला कॉल बैक लाएगा और मेन स्टैक में डाल देगा। तो मतलब कि ये सेकंड टिक में होगा, फर्स्ट टिक तो कंप्लीट होगी, इसी को बोलेंगे सेकंड टिक, फिर वो एग्जीक्यूट कर देगा उस कॉल बैक को। तो ये main stack, task job queue और ये इस तरीके से वेब एपीआई मॉड्यूल यहाँ पे काम करते हैं। इतना हमें समझ आ गया। अब आगे बढ़ते हैं और मैंने जो वो सेट टाइम आउट और प्रॉमिस रिजॉल्व लगाया था वो कैसे वर्क कर गया और Angular ने क्यों एरर नहीं दिया, इस चीज़ को अब इससे कनेक्ट करते हैं इवेंट लूप के साथ। तो सबसे पहले क्या होगा, वही ViewData क्रिएट होगा, मेन स्टैक में जाएगा, फिर उसके बाद इनिशियल टेम्पलेट रेंडर हम करेंगे फर्स्ट टेम्पलेट, फिर उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे इनपुट प्रॉपर्टीज होंगी या फिर इनिशियलाइजेशन कंप्लीट होगा, फिर उसके बाद अगली चीज़ प्रोजेक्ट कंटेंट इनिशियलाइज हो गया, मेन स्टैक में सारी चीज़ें जाती जा रही हैं। फिर प्रोजेक्ट कंटेंट वाला जो वो होता है वो आएगा, फिर सेट एग्जीक्यूट बाइंडिंग, यहाँ पे पहली बाइंडिंग नेम की अजीत है, ठीक है जी। फिर अगली चीज़ यहाँ पे क्या है, अगली चीज़ हमें एग्जीक्यूट करनी है कैन वाली, उसमें फॉल्स है, ठीक है, वो लॉक हो जाएगा पूरा का पूरा मैकेनिज्म, ये व्यू स्टेट होगी हमारे पास। फिर एग्जीक्यूट व्यू क्वेरी कोई है नहीं, ठीक है जी। फिर व्यू इनिशियलाइज्ड में जैसे मैं आता हूँ, व्यू इनिशियलाइज्ड के अंदर ngAfterViewInit में मैंने कोड क्या लिखा होता है, सेट टाइम आउट वाला, ठीक है। वो क्या काम करेगा, सेट टाइम आउट वाले कॉल करेगा और कॉल बैक जो है वेब एपीआई मॉड्यूल को दे देगा। इसलिए टाइमिंग यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है कि चाहे मैं कुछ दूँ या ना दूँ, वो जैसी सेट टाइम आउट मिलेगा सीधा उसको क्या कहेगा, वेब एपीआई को डाल देगा और फ्यूचर में बाद में जब वो शेड्यूल कंप्लीट होगा तो वो क्यू में डाल देगा। पर अभी के लिए सेट टाइम आउट में चले गए हम। क्या चीज़ थी, दिस डॉट नेम विनय वाली जो चीज़ है वो कॉल बैक मैंने उसमें डाल दिया। अब क्या होगा मेरे पास यहाँ पे वेरिफिकेशन रन आएगा। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि मेन स्टैक अभी भी मेरा खाली नहीं हुआ है, बेशक वेब एपीआई मॉड्यूल ने क्यू में उसको डाल दिया है जो भी दिस डॉट नेम विनय वाला था, पर मेन स्टैक जब तक खाली नहीं होता तब तक इवेंट लूप उसमें भरता नहीं कुछ चीज़, यानी कि वन टिक पूरी की पूरी कंप्लीट नहीं होती। तो वेरिफिकेशन रन आया, वेरिफिकेशन रन में फिर से वो Phases सारे चेक होंगे, फिर उसने एग्जीक्यूट करके देखा कि नेम अजीत है, अभी भी अजीत ही है। फिर उसने कैन की वैल्यू क्या रखी, फॉल्स, हाँ फॉल्स ही है, यानी कि व्यू मेरा फर्स्ट टिक में वेरीफाई हो गया कि यही वाली चीज़ थी। अब मेरा मेन स्टैक पूरा का पूरा खाली हो गया, ठीक है जी, मेन स्टैक पूरा खाली हो गया। अब इसके बाद क्या होगा, अब इवेंट लूप क्या करेगा, अरे भाई मेन स्टैक तो खाली हो गया, अब उसमें भर देगा वो जो कॉल बैक था दिस डॉट नेम वाला, ठीक है जी। कॉल बैक फंक्शन कॉल हुआ, जैसे ही कॉल बैक फंक्शन कॉल हुआ उसमें दिस डॉट नेम की वैल्यू क्या सेट हो गई, विनय सेट हमारे पास हो गई। और जब ये वैल्यू सेट हुई विनय, तो Angular क्या करती है, जब भी कोई असिंक्रोनस ऑपरेशन परफॉर्म होता है या भी किसी भी तरह का इवेंट होता है तो वो दोबारा से Angular चेंज डिटेक्शन को चलाती है। चेंज डिटेक्शन आया फिर से मेन स्टैक में, लाइफ साइकिल फिर से चले, सेट एग्जीक्यूट बाइंडिंग हुई, नेम इस बार विनय रखा गया, कैन की वैल्यू फिर से फॉल्स ही थी, ठीक है जी, लॉक लग गया, इनिशियलाइजेशन कंप्लीट हो गई। फिर वेरिफिकेशन रन आएगा, वेरिफिकेशन रन चलता रहा और ये सेकंड टिक में हो रहा, फर्स्ट टिक में नहीं सेकंड टिक में। वेरिफिकेशन रन में उसने चेक किया नेम की वैल्यू एग्जीक्यूट करके, तो उसमें क्या है, विनय आया, हाँ जी, लॉक में भी यही था, ये भी यही था, सही है बिल्कुल, कैन की वैल्यू भी सही है, और यहाँ पे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। मतलब कि हमने क्या किया, उसको सेकंड टिक में डाल दिया कि जब अगली बार क्या होगा, मेन स्टैक खाली होगा तब वो वाली चीज़ होना, अभी मत होना। तो सेट टाइम आउट का ये बेनिफिट हो गया। सेम चीज़ प्रॉमिस अगर रिजॉल्व भी करता मैं यहाँ पे, सेट टाइम आउट की जगह प्रॉमिस जो होता है वो वेब एपीआई मॉड्यूल से जाके टास्क क्यू में डल जाता और फिर इवेंट लूप वेट करता कि जब तक पूरा खत्म नहीं हो जाएगा मेन स्टैक तब तक मैं कुछ नहीं करने वाला। तो इससे आपको आपका आंसर मिल गया होगा कि यहाँ पे किस तरीके से हमने यूज़ किया सेट टाइम आउट या फिर प्रॉमिस का, और उसने कैसे इवेंट लूप की जो मदद लेके वन टिक या सेकेंड टिक इसको कहें, यूनी डायरेक्शन फ्लो को मेंटेन करके रखा और स्टेट को लॉक भी करके रखा है। अब एक एग्जांपल और मैं देता हूँ इनपुट बाइंडिंग से रिलेटेड, वहाँ पे भी ये वाला एरर आता है और उसको फिर हम कैसे फिक्स करते हैं। देखिए मैंने वी एस कोड में आया, यहाँ पे मेरे पास हेलो कंपोनेंट तो था ही, हेलो कंपोनेंट की एच टी एम एल में क्या है वही सब चीज़ें हैं, बस इस बार मैंने क्या किया, ग्रीट नाम का कंपोनेंट भी बनाया और उसके ऊपर मैसेज बाइंडिंग लगा दी और उसकी इनपुट बाइंडिंग में मैंने क्या किया है, यहाँ पे मैसेज इनपुट बाइंडिंग के साथ कर दिया और उसकी एच टी एम एल में ग्रीट विद वो भी जो मैसेज मैं पास कर रहा हूँ उस मैसेज के साथ मैं दिखा रहा हूँ। हेलो कंपोनेंट की टी एस फाइल में आता हूँ, यहाँ पे नेम है, कैन है, मैसेज की वैल्यू मैंने मॉर्निंग रख दी और फिर मैं क्या कर रहा हूँ, ngAfterViewInit में इस दिस डॉट मैसेज को गुड मॉर्निंग कर रहा हूँ। तो इस बार देखा जाए तो मेरे पास क्या है, तीन बाइंडिंग है, नेम की है, कैन की है और ये वाली जो इनपुट बाइंडिंग है ये है। अब इसको जब मैं चला के देखता हूँ तो आप देखेंगे फिर से वही वाला एरर आ रहा है, एक्सप्रेशन चेंज वाला। वो कह रहा है प्रीवियस वैल्यू मॉर्निंग थी, इस बार गुड मॉर्निंग होगी। ये कैसे हुआ, इस चीज़ को समझाता हूँ। सबसे पहले क्या होगा, मेन स्टैक में ViewData बनेगा। ViewData के अंदर तीन बाइंडिंग है हमारे पास, नेम की, कैन की और मैसेज इनिशियली जो है मॉर्निंग वाला है। फिर इनिशियल टेम्पलेट रेंडर हम कर देंगे, इसके ऊपर कोई इनकमिंग प्रॉपर्टीज आ रही है, नहीं आ रही है, ठीक है जी। इनिशियलाइजेशन कंप्लीट हो गया, project content initialize, project content binding वाला हो गया, सेट एग्जीक्यूट यहाँ पे हम आए। पहली चीज़ क्या है, नेम वाले को करेगा, अजीत जो था, ठीक है, अजीत वाले को ही हमने करा। फिर उसके बाद कैन में फॉल्स है, ये भी उसको उसने सेट किया। फिर अगली चीज़ है मैसेज, मैसेज क्या है, मॉर्निंग वाला है तो मॉर्निंग वाला उसने किया और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ को उसने लॉक कर दिया कि ये वाली व्यू की मेरी स्टेट है, यही वाली रहनी चाहिए। फिर एग्जीक्यूट व्यू क्वेरीज की भी अगर कुछ थी तो नहीं, यहाँ पे कोई नहीं है व्यू चाइल्ड या व्यू चिल्ड्रन वाली। व्यू इनिशियलाइज, ठीक है जी, इसके अंदर ngAfterViewInit में मैंने क्या कॉल कर दिया था, दिस डॉट मॉर्निंग वाला, और उसको गुड मॉर्निंग बना दिया था, तो ग्रीट विद गुड मॉर्निंग के साथ उसने वो कर दिया। अब वेरिफिकेशन रन आएगा, फिर से वो सारे Phases को एग्जीक्यूट करेगा और वेरीफाई करेगा कि भाई पिछली जो स्टेट लॉक की थी वही है कि नहीं है। सेट करके देखेगा नेम को, हाँ जी नेम क्या था, एग्जीक्यूट करा उसने, नेम की वैल्यू अजीत ही आ रही है। कैन को उठाया, एग्जीक्यूट किया, क्या आ रहा है, फॉल्स आ रहा है। फिर उसने मैसेज को उठाया और एग्जीक्यूट किया, तो मैसेज की वैल्यू तो हमने वेरिएबल की गुड मॉर्निंग कर दी थी, तो यहाँ पे क्या है गुड मॉर्निंग। उसने कहा लॉक तो मैंने ये किया था और ये चीज़ तो अलग आ रही है, तो फिर से वो एक एरर को यहाँ पे वही दिखाएगा एक्सप्रेशन चेंज वाला। इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि सेट एग्जीक्यूट से पहले पहले जितने भी हैं, चाहे एन जी ऑन चेंजेस हो, ngOnInit हो, ngAfterViewInit हो या फिर आफ्टर चेक्ड हो, यहाँ पे आप करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पर इसके बाद जो लॉक हो जाता है ना, उसके बाद आप अलाउड नहीं हो चेंज करने के।
इसलिए मुश्किलें यहाँ पे हमारे पास होती है। इसको फिक्स कैसे करेंगे? सेम वही चीज़ जो हमने की थी, सेट टाइम आउट या प्रॉमिस देके इसको हम आ, सही कर सकते हैं। सेट टाइम आउट में मैंने इसको डाल दिया और अब की बार अगर मैं देखूंगा तो यहाँ पे एरर नहीं आ रहा, या फिर मैं इसको चाहूँ तो प्रॉमिस भी यूज़ कर सकता था, उससे भी नहीं आएगा। देखिए अब मैं एक एग्जाम्पल और दूंगा आपको जो व्यू चाइल्ड से रिलेटेड होगा और उसमें बड़ा मुश्किल होगा पता करना कि ये एरर क्यों आ रहा है, हमने तो व्यू नहीं अपडेट किया तब भी कहाँ से ये चीज़ आ रही है। एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। देखिए इस वाले एग्जाम्पल में मैंने हेलो कंपोनेंट के अंदर व्यू चाइल्ड का इस्तेमाल किया। व्यू चाइल्ड से मैं ग्रीट कंपोनेंट के बारे में क्वेरी कर रहा हूँ। नेम की वैल्यू मैंने अजीत रखी। हेलो कंपोनेंट एचटीएमएल में आता हूँ, पहले वाली चीज़ें ये सारी, नेम है और यहाँ पे मैंने क्या किया, ऐप ग्रीट को दिखाया और उससे ऊपर एक बाइंडिंग लगाई ग्रीट कंपोनेंट फॉर you कि अगर ग्रीट कंपोनेंट मिल जाता है, जो कि ऑफकोर्स मिलेगा ही, तो फॉर you print करना है। और ग्रीट के अंदर मैंने क्या किया हुआ है, यहाँ पे ग्रीट में फ्लावर्स को एच टू ऐसे सिंपल दिया हुआ है और टी एस में कुछ भी नहीं है। तो बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल ये है, पर इसको जब मैं चलाकर देखता हूँ तो यहाँ पे भी एरर आता है। देख रहे हैं आप हेलो अजीत फॉर यू, क्योंकि ग्रीट कंपोनेंट मिला था, फ्लावर्स आ रहे हैं ऐप ग्रीट की मदद से, पर वो कह रहा है कि पिछली वैल्यू अनडिफाइंड थी, करंट वैल्यू उसकी ऑब्जेक्ट मिल रही है, ये कैसे पॉसिबल है। अब आप कहोगे भाई हमने तो कोई अपडेट भी नहीं किया कहीं पे, किसी भी तरीके का कोई अपडेट ही नहीं है, तो ये कैसे आ रहा है। आइए मैं इसी चीज़ को आपको समझाता हूँ। देखिए हमारे पास सबसे पहले क्या होगा, ViewData बनेगा। ViewData के अंदर दो बाइंडिंग है हमारे पास, नेम की और ग्रीट कंपोनेंट की। अगली चीज़ क्या होगी, इनिशियल टेम्पलेट रेंडर होगी, उसके बाद input properties, initialization complete, project content initialize और ये प्रॉपर्टीज हम चेक करेंगे। इसके बाद सेट और एग्जीक्यूट बाइंडिंग। पहली बाइंडिंग क्या नेम वाली, तो उसकी जो वैल्यू थी एग्जीक्यूट करके हमने अजीत जो थी वो डाल दी। अगली जो चीज़ है वो क्या है, ग्रीट कंपोनेंट की बाइंडिंग। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि ग्रीट कंपोनेंट जो है व्यू चाइल्ड में अभी तक वो आया ही नहीं है। व्यू चाइल्ड कब एग्जीक्यूट होता है, उस लॉक के बाद एग्जीक्यूट होता है, तो यानी कि अभी तक तो वो क्या है, अनडिफाइंड है। तो ग्रीट कंपोनेंट को जैसे ही उसने एग्जीक्यूट किया तो वैल्यू क्या आई, अनडिफाइंड हमारे पास यहाँ पे आई। ठीक है जी, फिर लॉक लग जाएगा कि नेम अजीत है, ग्रीट कंपोनेंट अनडिफाइंड ही है हमारे पास। अब आएगा यहाँ पे फेज जहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी व्यू क्वेरीज को Angular. जैसे ही वो एग्जीक्यूट करेगी, वो देखिए ग्रीट कंपोनेंट के ऊपर व्यू चाइल्ड लगा, एग्जीक्यूट कर देगी और उसमें ग्रीट कंपोनेंट का रेफरेंस डाल देगी। तो ये वाली चीज़ हमने नहीं की, ये वाली चीज़ किसने करी, Angular ने करी कि लॉक के बाद उसने व्यू चाइल्ड क्वेरी को एग्जीक्यूट किया। फिर व्यू इनिशियलाइजेशन होगी, कंप्लीट हो गया, ठीक है जी। अब आया वेरिफिकेशन, यहाँ पे हमारे पास रन। वेरिफिकेशन रन में क्या होगा, सारे फेजेस को चेक करेगी Angular एग्जीक्यूट करके, और फिर सेट एग्जीक्यूट बाइंडिंग वाला जो फेज आएगा चेक करेगी उसमें कि भाई नेम की बाइंडिंग क्या है, एग्जीक्यूट करी, अजीत ही आ रही है, बिल्कुल ठीक है जी। ग्रीट कंपोनेंट की वैल्यू उठाई उसने, कैसे उठाएगी, वेरिएबल को एग्जीक्यूट करके। ग्रीट कंपोनेंट की जैसी वो एग्जीक्यूट करेगी चीज़, वो देखेगी कि अरे इस वेरिएबल में तो वैल्यू है, क्योंकि एग्जीक्यूट व्यू क्वेरी के टाइम उसने Angular ने डाल दिया था उसमें ग्रीट कंपोनेंट को, तो वो कहेगी अब की बार तो उसमें ग्रीट कंपोनेंट है, पिछली बार वो अनडिफाइंड था, ये कैसे हो सकता है, इसलिए उसने एरर थ्रो कर दिया हमें। है ना थोड़ा मुश्किल सा, बस थोड़ा सा ये है कि लॉक के बाद जो था उसने एग्जीक्यूट किया व्यू क्वेरीज को, यानी व्यू चाइल्ड या व्यू चिल्ड्रन को, तो उस टाइम उस वेरिएबल की जो वैल्यू थी वो सेट हो गई, उससे पहले वो अनडिफाइंड ही थी।
अभी Angular का ही बिहेवियर है, इसमें हम लोग की कोई गलती नहीं थी, इसलिए बोलते हैं हार्ड टू डीबग है। ये आपको नॉलेज अच्छी होनी चाहिए, बेसिक फंडामेंटल अगर क्लियर होंगे ये वाले सारे तो आप इस चीज़ को अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाएंगे। अब इसका सोल्यूशन क्या है, देखिए डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर। पहला जो सबसे अच्छा सोल्यूशन ये है कि मैं क्या करूँ, यहाँ पे मैंने क्या किया, ग्रीड कंपोनेंट के व्यू चाइल्ड में कहा स्टैटिक ट्रू। अब जब स्टैटिक ट्रू कर दिया, अब चला के देखते हैं तो नहीं आ रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए स्टैटिक ट्रू का मतलब क्या होता है, यहाँ स्टैटिक का मतलब ये होता है हमारे पास कि जो एग्जीक्यूट करनी है आपको व्यू चाइल्ड वाली क्वेरी, वो क्या करो आप, ये जो हमारा जो यूनिडायरेक्शन फ्लो चल रहा है, लाइफ साइकिल वाले जो Phases आ रहे हैं, इस चेंज डिटेक्शन से पहले ही कर दो। मतलब कि जब आपने ViewData क्रिएट किया, इनिशियली टेम्पलेट को रेंडर किया, इन दोनों के पास ही आप क्या कर दो, उन क्वेरीज को एग्जीक्यूट कर दो, तो वहां पे ही वो एग्जीक्यूट कर देगा स्टैटिकली, मतलब चेंज डिटेक्शन साइकिल से पहले ही उसको एग्जीक्यूट करके रख देगा। तो उससे क्या होगा, हमारे पास तो पहले से ही ग्रीड कंपोनेंट की वैल्यू है, तो जब वो आएगा सेट एग्जीक्यूट बाइंडिंग में नेम की वैल्यू अजीत, फिर ग्रीड कंपोनेंट की वैल्यू पहले से ही थी, वेरिफिकेशन रन जब चलेगा तो कहेगा पिछली वैल्यू भी यही सेट थी अजीत, और ग्रीड कंपोनेंट की वैल्यू थी, हाँ थी, इस वाले में भी है, इस वाले में भी है, तो इससे हमें ये सॉल्यूशन मिल जाएगा। एक चीज़ एडवाइस मैं आपको और करना चाहूँगा कि आप लॉजिक ही इस तरह का मत लिखिए कभी भी कि जहाँ पे आप किसी कंपोनेंट के रेफरेंस के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं कि ऐसा होगा कि नहीं होगा। अपने लॉजिक को चेंज कीजिए, कुछ इस तरीके का करिए काम कि जहाँ पे उसके बिना भी वो हो सकता है। पॉसिबिलिटीज़ बहुत तरह की हैं, पर जब हम इस तरीके का कोई कोड करते हैं तो वहाँ पे ये एरर्स आ जाती हैं और फिर मुश्किल भी होता है इस चीज़ को करना। देखिए अब एक और एग्जाम्पल मैं आपको देने वाला हूँ, उसमें मैं क्या करूँगा, व्यू चाइल्ड का यूज़ करूँगा, लेकिन जो कॉम्पोनेंट होगा चाइल्ड कॉम्पोनेंट, उसकी प्रॉपर्टीज़ को मैं एक्सेस करने की कोशिश करूँगा, तब भी ये वाला एरर आता है। तो उसी को एक्सप्लोर करते हैं एग्जाम्पल को, और वो भी काफ़ी एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल होने वाला है। सबसे पहले तो देखिए मैंने इसमें क्या किया, स्टैटिक को हटा दिया, वही सारा सेम चीज़ है। इसके बाद अगली चीज़ मैं क्या कर रहा हूँ, ग्रीड कंपोनेंट में आया, यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल लिया इज अलाउड, और इसके अंदर ऑन इनिट को इंप्लीमेंट किया। इंप्लीमेंटेशन में मैंने क्या किया कि अगर मॉर्निंग टाइम है तो इज अलाउड को ट्रू कर दो, अदरवाइज फॉल्स। ये मॉर्निंग वाला आपका कोई भी लॉजिक हो सकता है, मैंने सिंपल है कि ऐसी लॉजिक लगाया। अगर ट्रू है तो मैंने जो ग्रीड कंपोनेंट है उसके उसमें दिया एचटीएमएल में कि इज अलाउड अगर है तभी फ्लावर्स दिखाऊंगा, नहीं तो नहीं दिखाने वाला। अब यहीं पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ आती है। इंपॉर्टेंट क्या है कि हेलो कंपोनेंट जो मेरा एचटीएमएल है, इसके अंदर मैंने क्या किया है, ऐप ग्रिड को तो दिखा ही रहा हूँ, सारी चीज़ वही है, नेम भी दिखा रहा हूँ। इस बार मैं क्या कह रहा हूँ कि ग्रिड कंपोनेंट अगर है और उसके अंदर इज अलाउड की वैल्यू कुछ है, ट्रू है, तभी दिखाऊंगा कि फॉर यू, तो मतलब hello Ajit for you flowers. Otherwise अगर अलाउड नहीं है तो यानी कि हेलो अजीत, तब तो कुछ आ ही नहीं रहा। अब यहाँ पे इसको जब मैं चला के देखता हूँ तो क्या होगा, फिर से वही वाला एरर आएगा। आप देख पा रहे हैं hello Ajit for you flowers, और यहाँ पे क्या कह रहा है, प्रीवियस वैल्यू नल थी, इस बार करंट वैल्यू ट्रू। अब सोचने में लगता है कि अरे अब कैसे ये एरर आ रहा है, अब तो कोई ऐसी हमने कोई चीज़ करी भी नहीं है, यहाँ पे कोई ऐसा अपडेट भी नहीं है कि मैंने इसके अंदर आफ्टर यूनिट में कर दिया हो। और अभी अजीत तुमने ही तो बोला था खुद कि भाई हम ngOnInit में तो चेंज कर सकते हैं क्योंकि ये फेज तो पहले पड़ता है, तो एरर क्यों आ रहा है ये वाला।
अब ये आपको बहुत ध्यान से सब चीज़ समझने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले ViewData बनेगा। ViewData में हमारे पास क्या है, दो बाइंडिंग है। यहाँ पे नेम नाम की बाइंडिंग है और दूसरी जो बाइंडिंग है वो कलेक्टिव बाइंडिंग है ग्रीट कंपोनेंट इज अलाउड की। मतलब कि ये कलेक्टिव बाइंडिंग किस बेस पे है कि ग्रीट कंपोनेंट का जो इज अलाउड है उसके ऊपर है। ठीक है जी। अब अगला इनिशियली टेम्पलेट को रेंडर करेंगे इनपुट प्रॉपर्टीज वाला, अगर इसके ऊपर आ रही है तो ठीक है, नहीं तो फिर ये इनिशियलाइजेशन कंप्लीट होगा, प्रोजेक्टेड कंटेंट ये सब चलेगा। सेट और एग्जीक्यूट बाइंडिंग यहाँ पे हम आते हैं। सेट पहली चीज़ क्या, नेम वाले को सेट करो, एग्जीक्यूट करो, नेम को उठाया उसने एग्जीक्यूट किया वेरिएबल को अजीत, हाँ जी ठीक आ गया। व्यू चाइल्ड क्या स्टैटिक है इस बार? नहीं है स्टैटिक, तो यानी कि ग्रीट कंपोनेंट की जो वैल्यू है वो नल रहने वाली है एक तरीके से, यानी अनडिफाइंड रहने वाली है ग्रीट कंपोनेंट की। ठीक है जी। तो ग्रीट कंपोनेंट जब खुद में ही अनडिफाइंड है तो इज अलाउड जो है वो तो पूरा का पूरा कलेक्टिवली क्या बन गया, नल ही बन गया एक तरीके से। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, जो बाइंडिंग है ग्रीट कंपोनेंट इज अलाउड वाली वो टोटली क्या है, नल है। ठीक है जी। फिर उसके बाद लॉक हो जाएंगी ये वाली प्रॉपर्टीज। फिर आता है एग्जीक्यूट व्यू क्वेरीज, इसमें उसने क्या करा, व्यू चाइल्ड को उठाया, एग्जीक्यूट कर दिया, ग्रीट कंपोनेंट का जो वेरिएबल था उसमें ग्रीट कंपोनेंट का कंपोनेंट डाल दिया पूरा का पूरा। अब यहीं पे वो दिक्कत शुरू हो गई हमारे पास, वो डाल तो दिया उसने, फिर व्यू इनिशियलाइजेशन कंप्लीट होगी, हाँ जी बिल्कुल पूरी कंप्लीट हो गई। अब आता है वेरिफिकेशन रन वाला। वेरिफिकेशन में वो आएगा बारी बारी से सारे Phases को चेक करके देखेगा, जैसे ही पहुंचेगा सेट एग्जीक्यूट वाले में कि भाई नेम को बताओ, मैंने लॉक किया था अजीत, अब की बार एग्जीक्यूट कर रहा हूँ उसको, तो नेम की वैल्यू अजीत है, सही है जी। अब की बार ग्रीट कंपोनेंट तो डिफाइंड हो चुका है वेरिएबल, क्योंकि जब वो एग्जीक्यूट करेगा तो ग्रीट कंपोनेंट तो व्यू एग्जीक्यूट व्यू क्वेरी में पहले ही हो चुका था, तो यानी कि ग्रीट कंपोनेंट जो है उसको उसने उठाया और उसके इज अलाउड में ngOnInit के अंदर हमने क्या कर दिया था, ngOnInit के अंदर हमने उसकी वैल्यू को ट्रू कर दिया था, तो इससे ट्रू हो गया। तो अब क्या हो गया, ये बोल रहा है ट्रू वैल्यू, अब वो कहेगा भाई पिछली बार तो नल था, इस बार ट्रू हो गया, फिर से वही दिक्कत कि expression change after it has been checked वाला, तभी ये नल से वो कह रहा है आपकी वैल्यू क्या हो चुकी है ट्रू, इस चीज़ को दिखा रहा है। देखा है थोड़ा मुश्किल है डिबग करना, यही चीज़ है, इसलिए ऐसा इस तरीके का लॉजिक मत लिखिए कभी भी, या फिर बहुत अगर आप स्मार्ट हैं या ज़्यादा अच्छे से जानते हैं समझते हैं चीज़ों को तभी इस तरह का काम करिए, अदरवाइज कुछ ना कुछ अलग लॉजिक लगाइए। देखिए इसका सोल्यूशन क्या होगा हमारे पास, आप लोग सोचेंगे कि हम स्टैटिक अगर ट्रू कर दें इसके अंदर, स्टैटिकली इसको क्वेरी करें तो ये चीज़ चली जाएगी, पर सच बात यह है कि ये नहीं जाएगी। एक बार मैं आपको स्टैटिक ट्रू करके दिखाता हूँ और फिर बताता हूँ कि क्यों ये चीज़ तब भी फिक्स नहीं होगी। देखिए मैं हेलो कंपोनेंट में आया और यहाँ पे इसको स्टैटिक ट्रू कर देता हूँ कि स्टैटिकली इसको क्या करना है, हमें क्वेरी करना है। अब इसको अगर मैं चला कर देखता हूँ तो आप देखेंगे अभी भी वो एरर आ रहा है, वो एरर अभी भी नहीं गया है। पर यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, यहाँ पे ये कह रहा है कि previous value was false, current value is true. ये क्यों आया यहाँ पे? पिछली बार तो ये दिखा रहा था कि नल है और ट्रू हो गई थी, पर यहाँ पे इस बार इसने थोड़ा सा बिहेव अलग से किया। कैसे किया मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या चीज़ होगी हमारे पास, ViewData प्रिपेयर होगा, और क्योंकि जो हमने व्यू चाइल्ड को स्टैटिक लिया हुआ है तो वो क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी, मतलब ग्रीट कंपोनेंट की वैल्यू शुरू में ही हमारे पास अवेलेबल होगी। फर्स्ट टेम्पलेट रेंडर होगी, अपडेट इनपुट प्रॉप, फिर इंस्टॉलेशन कंप्लीट, प्रोजेक्ट कंटेंट और ये सब। बाद में जब हम सेट एग्जीक्यूट पर पहुंचेंगे तो सबसे पहली जो चीज़ है वो नेम नाम का वेरिएबल है, उसको एग्जीक्यूट करेगा वो बाइंडिंग को, और वहाँ पे अजीत को दिखा देगा। उसके बाद क्या होगा, अगली चीज़ हमारे पास ग्रीड कंपोनेंट इज अलाउड को चेक करेगा। तो ग्रीड कंपोनेंट के अंदर वो जाएगा क्योंकि पहले से ही अवेलेबल है हमारे पास स्टैटिकली। फिर इज अलाउड की वैल्यू क्या है यहाँ पे, फॉल्स है हमारे पास। पिछले वाले में हमने देखा था कि उसकी वैल्यू नल थी हमारे पास, पर इस बार क्या है कि स्टैटिकली उसको हमने लिया है तो इस अलाउड की जो वैल्यू है वो फॉल्स है। वो फॉल्स क्यों है यहाँ पे हमारे पास, अगर आप आते हैं इस कोड के अंदर, इसमें आप देख पा रहे हैं इज अलाउड मैंने शुरू में ही पब्लिक क्या किया हुआ है, फॉल्स किया हुआ है, मतलब एनजी ऑन इनिट वाला अभी नहीं चला, अभी सिर्फ हम इज अलाउड वाली चीज़ की बात कर रहे हैं। तो इसकी स्टार्टिंग में ही वैल्यू क्या है, फॉल्स है हमारे पास। ठीक है जी, इतना हो जाएगा। फिर उसके बाद एक और चीज़ होगी यहाँ पे, वो चीज़ क्या होगी कि जो सेट एग्जीक्यूट वाला है, अब आप कहेंगे दो बाइंडिंग थी दोनों ही एग्जीक्यूट होगी, बिल्कुल जी दोनों एग्जीक्यूट हो चुकी है। एक चीज़ और होती है सेट का मतलब मैंने आपको ये बताया था कि सेट का मतलब ये भी होता है कि जो कंपोनेंट अगर इसके अंदर कोई डिफाइंड है तो उसको भी बोलो कि अपनी इनिशियलाइजेशन कंप्लीट कर ले, अपडेट प्रॉप कर ले। तो इस केस में हम देखते हैं ऐप ग्रिड जो है उसको ये कहेगा कि भाई मैंने अपनी तो बाइंडिंग सारी इवेलुएट कर ली, अब तेरी बारी है तू कर ले। तो ऐप ग्रिड में जाएगा, ऐप ग्रिड क्या करेगा, अपना ऑन चेंजेस वाला चलाएगा और साथ के साथ ऑन इनिट वाला चलाएगा, इनिशियलाइजेशन कंप्लीट करने वाला। तो जब वो ऑन इनिट में पहुंचेगा तो वहाँ पे वैल्यू उसकी क्या हो चुकी होगी, ट्रू हो चुकी होगी। ठीक है जी, फिर उसके बाद ये लॉक लग जाएगा वापस से, जब वो अपना चाइल्ड भी अपना काम कंप्लीट कर लेगा तो ये लॉक लग जाएगा, लॉक लग जाएगा। उसके बाद हम पहुंचते हैं एग्जीक्यूट व्यू क्वेरी कोई है नहीं, बिल्कुल जी, व्यू इनिशियलाइजेशन हमारी कंप्लीट हो गई। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें समझनी है कि जो हमने लॉक की है उसके अंदर फॉल्स है, लेकिन उसके ऑन इनिट में ऐप ग्रिड के वो ट्रू हो चुकी है। अब वेरिफिकेशन रन आएगा, वेरिफिकेशन रन में सारे Phases एग्जीक्यूट होंगे। जब हम पहुंचेंगे सेट एग्जीक्यूट पे तो नेम को उठाएगा, एग्जीक्यूट करेगा, अजीत आ रहा है अभी भी, हाँ जी अजीत ही आ रहा है। ग्रिड कंपोनेंट को उठाएगा, हाँ जी उठा लिया। फिर उसके अंदर इज अलाउड में जाएगा, उसकी वैल्यू तो इस बार क्या आ रही है, ट्रू आ रही है, क्योंकि ऑन इट में चेंज हो चुकी थी उसके। तो अभी कहेगा ये तो चीज़ सही नहीं है, इसलिए वो फिर से वो एरर देगा, expression change after it has been checked. इसलिए स्टैटिक देने के बावजूद भी ये चीज़ हम फिक्स नहीं कर पाए हैं। अब एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ऑर्डर मैटर करता है। मैंने आपको बताया था ना बाइंडिंग्स का ऑर्डर मैटर करता है, उसी केस में वो सेट एग्जीक्यूट को कॉल करता है, क्योंकि पहले नेम था वो वाली एग्जीक्यूट हुई बाइंडिंग, फिर ग्रिड कंपोनेंट वाली हुई, उसके बाद उसने ऐप ग्रिड को, क्योंकि उसका चाइल्ड था कि उसको बोला अपनी कर ले तू बाइंडिंग्स कंप्लीट, मेरी तो हो चुकी है। तो ये ऑर्डर मैटर करता है। ऐप ग्रिड जो था वो चौथे नंबर पे था, अगर मैं इसको शिफ्ट कर देता हूँ ऊपर की तरफ तो देखना आपकी थोड़ा ऑड बिहेवियर आएगा, उस ऑड बिहेवियर में ठीक हो जाएगा अपने आप ही। दिखाता हूँ मैं आपको करके। तो मैं हेलो कंपोनेंट एचटीएमएल में आता हूँ, सारी चीज़ वही है मेरे पास, इसमें मैंने कुछ नहीं किया, बस इसका ऑर्डर मैं चेंज कर दूंगा। इसको मैं ऊपर की तरफ ले आया, अब इसको मैं देखूंगा तो ये चीज़ यहाँ पे एरर नहीं आ रहा है। अब आप कहेंगे मैजिक कैसे हो गया? ये मैजिक नहीं हुआ भाई साहब, जो हमने चीज़ स्टडी की है अभी वही हुआ है। वापस से मैं एक बार आता हूँ स्लाइड्स पर, आपको समझाता हूँ। देखिए सबसे पहले ViewData बनेगा, और क्योंकि स्टैटिकली मैंने इसको रिजॉल्व किया तो ग्रिड कंपोनेंट रहेगा हमारे पास शुरू में ही, फर्स्ट टेम्पलेट रेंडर, ये सब चल चलते हुए फिर हम पहुंचते हैं सेट एग्जीक्यूट में। तो क्योंकि ऑर्डर की मैंने बात बताई थी तो सेट एग्जीक्यूट पहले वो बोलेगा कि भाई नेम नाम की जो बाइंडिंग है उसको वो इवेलुएट करेगा, अजीत को उसने इवेलुएट कर दिया। फिर उस आया अगली लाइन पे ऐप ग्रिड पे, उसने देखा अरे मेरे पास चाइल्ड है, बाइंडिंग से पहले क्या है एक चाइल्ड भी है अगली बाइंडिंग से पहले, तो वो ऐप ग्रिड के पास जाएगा, उसको बोलेगा अपना फेज कंप्लीट कर, उसने इनपुट प्रॉपर वाला कर लिया, इनिशियलाइजेशन उसने कंप्लीट कर ली, इनिशियलाइजेशन के अंदर ही हमने उसकी वैल्यू क्या कर दी है, ट्रू कर चुके हैं। फिर वो ऊपर चला गया सेट एग्जीक्यूट वाले में, अब उसने कहा अगली बाइंडिंग मुझे एग्जीक्यूट करनी है क्योंकि मेरे चाइल्ड की जो नंबर था वो हो चुकी है कंप्लीट। अब मेरी बारी है क्योंकि मेरी एक बाइंडिंग पेंडिंग है, ऑर्डर इसीलिए मैटर यहाँ पे करता है। वो ग्रीट कंपोनेंट में आया, उसने इज़ अलाउड को चेक करा, इस बार ट्रू थी तो बाइंडिंग यहाँ पे ट्रू आ गई। ठीक है जी, लॉक लग गया कि अजीत होना चाहिए और ट्रू होना चाहिए। फिर उसके बाद वेरिफिकेशन रन जब आएगा तो नेम को चेक करेगा, अजीत ही है, फिर वो ग्रीड कंपोनेंट के पास जाएगा, ग्रीड कंपोनेंट क्या करेगा, उसके अंदर इज़ अलाउड में चेक करेगा तो वैल्यू ट्रू ही थी, तो यहाँ पे ये चीज़ अपने आप ही फिक्स होगी। इसलिए ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे, क्योंकि पहले नेम नाम की बाइंडिंग थी वही एग्जीक्यूट हुई, ठीक है जी। फिर सेट एग्जीक्यूट का मतलब यही होता है कि अगर तो पहले से कोई बाइंडिंग है उसको एग्जीक्यूट करो, अगर बीच में कोई चाइल्ड आ जाता है पहले मैं उसको इवेल्युएट करूंगा फिर अगली बाइंडिंग पे जाऊंगा। तो इस केस में हम कह सकते हैं कि पहले नेम था, फिर ऐप ग्रीट यानी चाइल्ड आ गया, तो चाइल्ड अपनी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करेगा लाइफ साइकिल की, फिर उसके बाद वो इज़ अलाउड वाला जो बाइंडिंग है वो कंप्लीट होगी। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज़ है। मैं चाहूँगा कि आप मेरी लाइफ साइकिल व्यू वाली जो वीडियो है उनको एक बार चेक करें, आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं, वहाँ पर आपको पूरा अच्छे से समझ आ जाएगा कि किस तरीके से लाइफ साइकिल जो हुक्स हैं वो काम करते हैं। देखिए ऑर्डर चेंज करके तो यहाँ पे काम हो गया, लेकिन ऐसा नहीं कि प्रैक्टिकली ये चीज़ हर जगह पॉसिबल हो। क्यों? क्योंकि जब हम यूआई दिखा रहे होते हैं तो वहाँ पे ऑर्डर मैटर करता है हमारे पास। हो सकता है मुझे ऐप ग्रीट नीचे ही दिखाना था, तो उस केस में इस चीज़ को मैं कैसे काम कर सकता हूँ, वैसे कैसे ठीक कर सकता हूँ इस चीज़ को। तो बहुत एक सिंपल सा सोल्यूशन है। हम क्या करेंगे, Constructor में ये चीज़ डिफाइंड करेंगे। मैं वापस से आता हूँ हेलो कंपोनेंट में, इसका ऑर्डर ठीक कर देता हूँ। ग्रीट जो हमारा कंपोनेंट है उसकी टीएस फाइल के अंदर मैंने यहाँ पे क्या चीज़ की है, इसको Constructor में ले लिया है, ngOnInit से हटा के इसको Constructor में ले लिया है। अब क्योंकि हम लोग जानते हैं कि Constructor वाला जो चीज़ है वो ViewData को क्रिएट करने वाली चीज़ है, उसमें काम करेगा, ना कि जो लाइफ साइकिल हुक जो हमारे मेथड चलते हैं उसमें। तो अगर मैं इसको यहाँ पे सेव करता हूँ और चला कर देखता हूँ तो तब भी मेरा ठीक हो जाएगा। तो अब देख रहे हैं अब हमारा यहाँ पे ठीक हो गया, ऑर्डर भी मेंटेन हो गया जैसा चाहिए था और ये प्रॉब्लम भी सॉल्व होगी। ये हुआ कैसे, इस चीज़ को बताता हूँ। देखिए सबसे पहले होगा क्या, ViewData प्रिपेयर होगा, उसके बाद इनिशियल टेम्पलेट रेंडर होगी। जो टेम्पलेट रेंडरिंग होती है उसमें टेम्पलेट को रेंडर करते टाइम देखता है कि किसी और को कंपोनेंट का तो ViewData बनाने की जरूरत नहीं है, तो इस केस में वो देखेगा ऐप ग्रीट का बनाने की जरूरत है, तो इसीलिए वो क्या करेगा, ऐप ग्रीट पे जाएगा, उसके Constructor को कॉल करेगा, उसका ViewData प्रिपेयर करेगा, क्योंकि ViewData प्रिपेयर करने के लिए Constructor कॉल जरूरी होती है, इंस्टेंस बनाना जरूरी होती है। और हमने Constructor में उस चीज़ को क्या डिफाइन कर चुके हैं, उसकी वैल्यू को चेंज कर चुके हैं, मतलब कि ट्रू कर चुके हैं, इसलिए स्टार्टिंग में उसकी वैल्यू ट्रू रहने वाली है हमारे पास। फिर ये अपने चाइल्ड को बोलेगा कि भाई अब मैंने तो अपनी दोनों बाइंडिंग कर ली, अब आप अपनी कर लो, उसकी वो जाएगा, उसकी इनपुट प्रॉपर्टीज़ और इनिशिएलाइजेशन कंप्लीट होगी। अब की बार ऑन इनिट में तो कुछ है ही नहीं, इसलिए वापस आ जाएगा और फिर हमारे पास लॉक लग जाएगा। लॉक लग जाएगा, उसके बाद क्या होगा, एग्जीक्यूट करेंगे व्यू क्वेरीज, देन उसके बाद फिर से हम आएंगे हमारे वेरिफिकेशन रन के अंदर, उसमें हम चेक करेंगे नेम की वैल्यू क्या है, अजीत ही है, एग्जीक्यूट करेंगे ग्रीट कंपोनेंट, उसकी इज अलाउड वैल्यू अब की बार तो ट्रू ही रह चुकी है, क्योंकि शुरू में Constructor में ही वो ट्रू होगी, तो अब की बार इसलिए वो एरर नहीं आया है। ये बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है समझना। एक बार आपको इसका समझ आ जाए ना सारा खेल की लाइफ साइकिल कैसे चलता है, Constructor और एन जी ऑन इनिट का क्या डिफरेंस होता है ये भी मैं कहूँगा आप मेरी वीडियो जाके चेक करें, उसमें मैंने आपको बताया। इसीलिए बोलते हैं कि काफ़ी चीज़ें जो हैं वो आपको Constructor में करनी चाहिए और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इनिशियलाइजेशन ऑन इनिट में आपको करनी चाहिए। तो ये थोड़ा सा चेंज करने से देख रहे हो आपके कितना बड़ा फ़र्क आपको पड़ रहा है, यहाँ पे हमारा एरर भी चला गया है, इसलिए फंडामेंटल अपने स्ट्रॉन्ग रखिए। देखिए लास्ट वीडियो में मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था, उसके अंदर ये वाली सेम प्रॉब्लम आ रही थी Expression चेंज वाली, तो मैंने आपको कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा। तो अब आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि उस वीडियो में ये दिक्कत क्यों आ रही थी, उसको हम लोग कैसे फिक्स कर सकते थे, क्यों मैंने वहाँ पे सेट टाइम आउट लगाया था और क्यों मैंने डायरेक्टली उस वाले वीडियो में इस ऑन सेल को रेफरेंस नहीं किया था जो एक वेरिएबल हुआ करता था। तो आगे की तरफ बढ़ते हैं, हम लोग अब करेंगे एक एग्जांपल ऑब्जर्वेबल का, क्योंकि ऑब्जर्वेबल और सब्सक्रिप्शंस में भी ये वाली प्रॉब्लम हमारे पास आती है, ये चेंज एरर वाली। एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। देखिए मेरे पास फिर से वही एक हेलो कंपोनेंट है। इस हेलो कंपोनेंट के अंदर मैंने क्या किया है, एक एच वन दिखा रहा हूँ और साथ में बता रहा हूँ कि एन जी इफ की एक बाइंडिंग लगा रहा हूँ इज लोडिंग वाली, कि अगर ये ट्रू होगी तो ये लोडिंग दिखानी है आपको, अदरवाइज नहीं। अब इसमें क्या करने वाला हूँ मैं, मैंने क्या किया, इंप्लीमेंट किया आफ्टर व्यू यूनिट को, लोडिंग फ्लैग लिया ट्रू को, और उसके बाद एन जी आफ्टर व्यू यूनिट में मैंने गेट जेसन को कॉल किया, ये जेसन प्लेस होल्डर से पोस्ट को लेने के लिए। फिर मैंने पाइप किया कि स्टार्ट करो विद ब्लैंक, शुरू में ब्लैंक के साथ स्टार्ट करो, फिर टैप करो इज लोडिंग फॉल्स को, कि अगर क्या है कि आ जाएगा डेटा तो टैपिंग के बाद ये फॉल्स हो जाएगा। फिर सब्सक्राइब करेंगे और लिस्ट में दिखा देंगे हम इसको। अभी कोड देखने में तो बिल्कुल सिंपल सा है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए, क्योंकि जो ऑब्जर्वेबल होती हैं वो भी सेम उसी तरीके से जाके, जैसे यहाँ पे हम गेट जेसन का यूज़ कर रहे हैं तो वेब एपीआई मॉड्यूल में जब वो हो जाएगा कंप्लीट जो भी टास्क होता है शेड्यूल, फिर उसके बाद वो इवेंट क्यू में पुश कर देता है, देन मेन स्टैक में इवेंट लूप डालता है। तो जैसे वो सेट टाइम आउट प्रॉमिस काम करते हैं, सेम वैसा ही करता है काम ये भी चीज़। तो यहाँ पे देखने में पता ही लग रहा है कि भाई इसमें प्रॉब्लम नहीं आ सकती, क्योंकि जब जेसन से डेटा आएगा देन उसके बाद ये सब चीज़ होगी। अब इसको अगर मैं चला के दिखाऊं तो आप देखेंगे कि यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी हमारे पास Expression चेंज वाली। तो अब यहाँ पे देखें तो पोस्ट और वो लोडिंग वाला तो नहीं दिखा रहा है, फॉल्स हो चुकी है वैल्यू। तो आप यहाँ पे देखें तो पोस्ट स्टार्टिंग में ब्लैंक है, उसके बाद वही एरर आ रहा है प्रीवियस वैल्यू वाज ट्रू, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने लोडिंग ट्रू की थी, उसके बाद ये फॉल्स हो चुकी है, फिर दोबारा से पोस्ट आ गई है। अब आप कहोगे कि भाई ये चीज़ कैसे हो रही है, पॉसिबल कैसे है, यहाँ पे तो ये वाला तो सारा इवेंट क्यू में जाना चाहिए था, टास्क ये अभी परफॉर्म कैसे हो गया। तो यहीं पे आपको समझने की जरूरत है आर एक्स जे जो है हमारे पास ऑब्जर्वेबल है, उसकी एल्गोरिथम कैसे काम करती है, उसका जो ये स्ट्रक्चर है सब्सक्राइब और पाइपिंग वाला वो कैसे काम करता है। यहाँ पे एक्चुअली में कोड चेंज हो चुका है सिंक्रोनस बिहेवियर में थोड़े टाइम के लिए, वो कैसे। देखिए जब सेट और एग्जीक्यूट बाइंडिंग वाला फेज आया तो यहाँ पे हमारे पास इज लोडिंग की स्टार्टिंग में ही वैल्यू ट्रू रखी हुई थी, तो ट्रू है वो, उसके बाद लॉक हो चुकी है वो वाली चीज़, लॉक हो गई है। देन उसके बाद हम व्यू इनिशियलाइज में पहुंचे, मतलब आफ्टर व्यू यूनिट में। यहाँ पे क्या हुआ कि गेट जेसन वाले को हमने कॉल किया, गेट जेसन वाले से वो सेटअप हो गया जो भी हमें वेब एपीआई मॉड्यूल में कि भाई इसको कॉल करना है, कॉल बैक को जब काम कंप्लीट हो जाएगा। देखिए अब क्या कॉल होगा, पाइप कॉल होगा, मतलब आर एक्स जे एस का जो पाइप वाला हमारे पास फंक्शन है वो कॉल होगा, और ये सारा मेन स्टैक में ही हो रहा है। अब यहाँ पे आर एक्स जे एस की एल्गोरिथम काम करेगी और हम side by side main stack में मैं डालता भी जाऊँगा आइटम को।
कॉल करेगा ऑपरेटर्स को जितने भी पाइप के अंदर है और स्टोर करेगा कोई भी अगर वैल्यू लौटा रहा होगा। तो यहाँ पे दो ऑपरेटर हैं, स्टार्ट विद और फिर टैप। स्टार्ट विद रिटर्न करने वाला है वैल्यू तो उसको वो स्टोर कर लेगा, क्योंकि एल्गोरिथम यही कहती है कि कोई भी ऑपरेटर अगर वैल्यू रिटर्न करेगा तो मैं उसे स्टोर कर लूँगा। तो वी यानी उसने वैल्यू लौटाई। टैप तो सिंपली क्या करेगा, रजिस्टर करेगा कॉल बैक को और कुछ नहीं करेगा। फिर अगला स्टेप क्या होगा, सब्सक्राइब को कॉल करो और रजिस्टर करो वो वाले कॉल को, कॉल बैक को जो भी है रजिस्टर कर लिया हमने उसको। इसके बाद क्या होगा, अगर किसी भी ऑपरेटर ने कोई वैल्यू लौटाई है हमारे पास तो हम सीधा कॉल जो है करेंगे दोबारा से पाइप वाले रजिस्टर्ड कॉल बैक को। ठीक है जी, इस केस में टैप वाले को कॉल होगा यहाँ पे हमारे पास, जो रजिस्टर्ड हमने कॉल बैक किया था, मतलब उसके अंदर वाला, दिस जिसके अंदर हमने क्या किया, दिस लोडिंग को फॉल्स कर दिया। ठीक है जी, फिर call registered function of subscriber, फिर वो रजिस्टर्ड जो हमने किया था कॉल बैक सब्सक्राइब के अंदर उस वाले को वो कॉल कर देगी, मतलब कि सीधा ही हमारे पास जो है वो उसकी जो वैल्यू थी कॉन्सोल पे प्रिंट हो जाएगी, क्योंकि स्टार्टिंग में पोस्ट ब्लैंक थी तो वो ब्लैंक ही रहेगी। ये सारा काम हो गया। आप ये देख पा रहे हैं कि सारा मेन स्टैक के अंदर ही हुआ। अब आएगा वेरिफिकेशन रन। वेरिफिकेशन रन में वही सब चीज़ होगी, इस लोडिंग को चेक करेगा कि भाई मेरे ने तो ट्रू उसको रखा हुआ था, पर यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि वो फॉल्स हो चुकी है। कैसे फॉल्स होगी, क्योंकि आर एक्स जे एस ने वो सारा सिंक्रोनस काम कर दिया, क्योंकि एक भी ऑपरेटर अगर कोई वैल्यू लौटा देता है तो ऑटोमेटिकली जो हमारी इमीडिएट है वो कॉल हो जाता है सब्सक्राइब वाला, तो इसलिए वहाँ पे वो इस लोडिंग फॉल्स हो गया था। अब क्या हुआ, जो मेरा मेन स्टैक था वो खाली हो गया, मतलब कि फर्स्ट टिक चलेगी, सेकंड टिक की बारी आ चुकी है। सेकंड टिक में कुछ है, हाँ जी पहले से क्यू में डाला हुआ है कि भाई आ चुका है डेटा आपका, इस बार पोस्ट के साथ है, की बार खाली नहीं है, पोस्ट के साथ है। ठीक है जी, इवेंट लूप ने उसको मेन स्टैक में डाल दिया और कॉल कर दिया, इसलिए हमें वहाँ पे इस तरीके का बिहेवियर देखने को मिल रहा है। अगर आप देखें तो पहले शुरू में वो ब्लैंक था क्योंकि स्टार्ट विद इसी से हुआ, इसी करके वो एरर भी जनरेट हुई कि प्रीवियस वैल्यू ट्रू थी, अब की बार फॉल्स हो गया, ये मैंने आपको समझाया। देन पोस्ट अब की बार आ चुके थे जो कॉल बैक से हमें मिले हैं। अब सिंपल सा इसका एक सोल्यूशन यही है, हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर मैं स्टार्ट विद को क्या कर दूं, ब्लैंक कर दूं, तो इसका मतलब ये है कि कोई भी जो ऑपरेटर है वो मेरी वैल्यू नहीं लौटा रहा है। तो इस बार जो ये चलने वाला है वो कैसे चलेगा, वही चीज़ है, क्या ViewData होगा, एग्जीक्यूट बाइंडिंग होगी, व्यू इनिशियलाइज गेट जेसन, फिर उसके बाद पाइप, पाइप में टैप रजिस्टर करेगा कॉल बैक को, क्योंकि इस बार स्टार्ट विद है नहीं। ठीक है जी, उसके बाद सब्सक्राइब का रजिस्टर होगा कॉल बैक, हाँ जी हो गया। फिर उसके बाद वेरिफिकेशन रन आएगा, इस बार अभी भी वैल्यू क्या है, शुरू में भी लोडिंग ट्रू ही थी, अभी भी लोडिंग ट्रू ही है उसकी। जब क्या होगा, मेरा स्टैक पूरा खाली हो जाएगा, उसके बाद वो कहेगा भाई आ चुका है डेटा, मैं इवेंट लूप उसको डाल देगा एग्जीक्यूट करने के लिए, क्योंकि जब तक खाली नहीं होता मेन स्टैक तब तक चाहे डेटा आ भी चुका हो उसके बाद तब तक वो कॉल ही नहीं करेगा, इवेंट लूप मेन स्टैक में नहीं डालेगा उस आइटम को, क्योंकि पहले खाली होना जरूरी है मेन स्टैक का। तो यानी सेकंड टिक की जब बारी आएगी वहाँ पे वो उस चीज़ को एग्जीक्यूट कर देगा, पोस्ट को, और कहेगा कि भाई ये लो आपकी पोस्ट आ चुकी है, और इस लोडिंग वहाँ पे फॉल्स हो चुका होगा मेरा, इसीलिए ये वाला जो एरर है अब नहीं आएगा। आप देखें तो ये एरर नहीं आ रहा, एक ही बार पोस्ट यहाँ पे हमारे पास आ रही है। इस लोडिंग फॉल्स हुआ, कब हुआ फॉल्स, ये फॉल्स तब हुआ सेकंड टिक के अंदर। और जब सेकंड टिक में फॉल्स हुआ, फिर से वही चेंज डिटेक्शन चली, यहाँ पे Angular ने वेरीफाई किया कि भाई फॉल्स है, हाँ जी फॉल्स ही है। अब की बार चेक करा मैच करके कि फॉल्स ही रहा, हाँ जी फॉल्स ही रहा। यहाँ पे देखिए एक्सरसाइज के तौर पे मैं ऑब्जर्वेबल की आपको एक प्रॉब्लम देने वाला हूँ, डिस्क्रिप्शन में प्रॉब्लम मिल जाएगी, आप लोग उसको सॉल्व करके देखना और मुझे आप कमेंट्स में बताना कि किस तरीके से आपने वो सोल्यूशन देखा और वो प्रॉब्लम क्यों थी हमारे पास। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। एक फाइनल एग्जांपल की तरफ चलते हैं जिसमें मैं प्रॉमिस के साथ आपको एक बताने वाला हूँ चीज़ की प्रॉमिस जो है उसमें भी कई बार ये प्रॉब्लम आ जाती है Expression चेंज वाली, और थोड़ा मुश्किल होता है उसको भी समझना, ट्रिकी सा होता है कि ये चीज़ कैसे प्रॉब्लम आई है। आइए मैं आपको प्रॉमिस वाला एक एग्जांपल देता हूँ। ये हेलो कंपोनेंट वही वाला सेम हमारा इज लोडिंग वाला। इस बार मैंने क्या किया, एनजी आफ्टर यूनिट में न्यू प्रॉमिस और इसके अंदर ये लोडिंग फॉल्स डाल दिया। देन नहीं किया अभी मैंने, देन नहीं किया तो इसका मतलब रजिस्टर मैंने कॉल बैक नहीं किया। तो देखने से तो यही लगता है कि इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि मैंने यहाँ पे देन ही नहीं किया, रजिस्टर ही नहीं किया कॉल बैक, तो यानी कि वो कभी चीज़ ट्रिगर ही नहीं होगी। ये तो सिर्फ न्यू प्रॉमिस Constructor को मैंने कॉल किया है। पर यहीं पर आप गलत हैं, यहाँ पे क्या करेगा, इसकी लोडिंग की वैल्यू फॉल्स कर देगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देखिए तो वो कह रहा है कि प्रीवियस वैल्यू ट्रू थी, करंट वैल्यू फॉल्स होगी। अब आप सोचेंगे कि भाई ये चीज़ कैसे संभव है, हमने जब देन ही नहीं किया, कॉल ही नहीं किया, तो ये कैसे हो सकता है कि उसने उसकी वैल्यू फॉल्स कर दी है यहाँ पे। तो मैं आपको यहाँ पे javascript की एल्गोरिथम बताता हूँ कि कैसे काम करती है प्रॉमिस के साथ। प्रॉमिस देखिए पहली चीज़ तो क्या है, ये हॉट होते हैं, मतलब ईगर होते हैं। जैसे ही आप इनका न्यू करके प्रॉमिस डिफाइन करते हैं ये तभी कॉल हो जाते हैं। देखिए सेट एग्जीक्यूट पे पहुंचा, इस लोडिंग की वैल्यू शुरू में ही ट्रू थी हमारे पास, ठीक है जी। उसके बाद क्या हुआ, व्यू इनिशियलाइज के अंदर जब हम लोग पहुंचे तो उसने न्यू प्रॉमिस यहाँ पे क्या किया, न्यू प्रॉमिस वाला जो था उसको कॉल किया। तो जो एल्गोरिथम है वो ये है कि कॉल करो प्रॉमिस Constructor को विद कॉल बैक फंक्शन, जो हमने वो पास किया रिजॉल्व और रिजेक्ट वाला, उसको उसको वो कॉल कर देगा। मतलब न्यू प्रॉमिस के बाद Constructor कॉल होगी, कॉल करेगा कॉल बैक फंक्शन को जो हमने उसके अंदर पास किया हुआ था, और उसके अंदर इज लोडिंग हमने फॉल्स किया हुआ था, वहीं से दिक्कत अराइज होगी। इज लोडिंग की वैल्यू उसने फॉल्स कर दी। वेरिफिकेशन रन आया, उसने कहा कि भाई पहले तो ट्रू थी, अब की बार जो है उसमें तो इस लोडिंग की वैल्यू फॉल्स आ रही है। एग्जीक्यूट मैंने करके देखा तो वो फिर से वही एरर बता देता है कि ये चीज़ आ रही है। तो ये ईगर होते हैं जो प्रॉमिस हमारे पास होते हैं। जैसे ही आप इसको डिफाइन करते हो न्यू करके, Constructor कॉल होता है इसका, और जो कॉल बैक आपने दिया होता है वो एग्जीक्यूट हमारे पास हो जाता है। देखिए इसी एग्जाम्पल को थोड़ा सा मैंने और एक्सपेंड किया। मैंने क्या किया, इस प्रॉमिस को देन भी कर दिया, मतलब इसके साथ एक रजिस्टर कर दिया कॉल बैक। तो अब की बार लगेगा कि भाई यहाँ ट्रू है तो फिर ये उसके बाद वापस से ट्रू हो जानी चाहिए जो स्टार्टिंग में स्टेट थी। पर यहाँ पे फिर से वही प्रॉब्लम आएगी क्योंकि जो मेरा प्रॉमिस Constructor है वो कॉल हो जाएगा, ये वाली जो अंदर वाली चीज़ है, और ये फॉल्स हो जाएगी। बाद में जब फ्यूचर में कॉल बैक जो है एग्जीक्यूट होगा, क्योंकि शेड्यूल हो जाएगा, ये सब चीज़ जॉब में चला जाएगा, तब ये जाके इस लोडिंग ट्रू करेगा। देखिए एरर वही आ रहा है, प्रीवियस वैल्यू ट्रू थी, अब की बार करंट वैल्यू फॉल्स हो चुकी है। कैसे काम करा इसने, सिंपल सा वही लॉजिक है, इसको समझना भी। जो पहली टिक थी, फर्स्ट टिक था जब हुआ, तो वहाँ पे एग्जीक्यूट बाइंडिंग हुई, इस लोडिंग की वैल्यू ट्रू थी, फिर प्रॉमिस के Constructor को कॉल करो, कॉल बैक फंक्शन के साथ उसने कॉल किया, ठीक है जी। उसके अंदर क्या है, इस लोडिंग की वैल्यू फॉल्स है, हमने वहाँ पे फॉल्स कर दी, तो वो फॉल्स सेट हो गई हमारे पास।
अब क्या होगा, पी आर डॉट देन जो अगली लाइन थी हमारी वो करो, उससे क्या होगा, कॉल नहीं होगा देन को, उससे सिंपली हम लोग रजिस्टर कर रहे हैं वेब एपीआई मॉड्यूल में कि भाई फ्यूचर में इसको शेड्यूल करना है जब तक कि सेकंड टिक नहीं आ जाता, ठीक है। वो हमने शेड्यूल कर दिया, वेरिफिकेशन रन आया, उसने चेक करा कि अरे इस लोडिंग की वैल्यू तो फॉल्स कर दिया आपने, तो फिर वही एरर दे देगा, ठीक है जी। फर्स्ट टिक हमारी कंप्लीट होगी यहाँ पे। अब क्योंकि पहले से वो रेडी था, वो देन वाली जो चीज़ थी हमारे पास वो पहले से प्रिपेयर पड़ी थी, मेन स्टैक खाली हो चुका था, फर्स्ट टिक हमारा कंप्लीट हो चुका था, इवेंट लूप ने कहा प्रोसेस कर दो। इवेंट लूप तभी प्रोसेस करता है, याद रखिए, जब पहला पूरा टिक कंप्लीट हो जाता है। वेरिफिकेशन रन के बाद वो कंप्लीट हो चुका था, पूरा स्टैक खाली हो गया। फिर उसने क्या किया, कॉल बैक जो फंक्शन था उसके अंदर, उसके अंदर दिस इज़ लोडिंग की वैल्यू को ट्रू कर दिया, ठीक है। फिर angular चेंज डिटेक्शन चली, क्योंकि यहाँ पे जब भी कोई प्रॉमिस रिजॉल्व होता है या सिंक आता है या इवेंट होता है तो ये दोबारा चलता है चेंज डिटेक्शन, वही लाइफ साइकिल दोबारा से चले पूरे के पूरे। उसने इस लोडिंग की वैल्यू को चेक करा कि स्टार्टिंग में ट्रू है, हाँ जी बिल्कुल ट्रू है। वेरिफिकेशन रन आया, उसने क्या किया कि मैं चेक करता हूँ इस लोडिंग की वैल्यू ट्रू है, हाँ जी ट्रू ही है, ट्रू ही रह चुकी है। तो सेकंड टिक के अंदर ट्रू ही रही वो वैल्यू, तो इसी करके क्या हुआ हमारे पास वो मेंटेन रहा, इसलिए वो जो चीज़ थी सेकंड वाले उसमें प्रॉब्लम नहीं आई, लेकिन फर्स्ट वाले टिक से वो प्रॉब्लम हमारे यहाँ पे क्रिएट हो गई है। देखिए जो वेरिफिकेशन रन वाली चीज़ होती है angular इसलिए रन करती है डेवलपमेंट मोड में ताकि क्या हो सके कि आपको पहले से ही वो एक तरह का असर्शन लगा के देती है। ये ज़रूरी इसलिए भी है कि डेटा की इनकन्सिस्टेंसीज ना हो, व्यू की इनकन्सिस्टेंसीज ना हो, ऐसा ना हो कि यूआई में कुछ इररेलेवेंट अपडेट हमारे पास हो जाए, इन ए, क्या बोलते हैं हमारे पास इनफानाइट लूप ना चलने लगे या इनफानाइट अपडेट ना होने लगे और हमें कोई प्रॉब्लम ना आए व्यू को दिखाने में या कुछ भी इस तरीके का जो चीज़ है। तो इसलिए वो चाहती है angular की यूनी डायरेक्शन फ्लो मेंटेन करके रखे भी एक टाइम पे एक जो चीज़ हो चुकी है एक साइकिल में वही मेंटेन रहे। इससे आपकी यूआई बिगड़नी नहीं चाहिए, आपका लॉजिक कोई ऐसा नहीं होना चाहिए इरेलीवेंट। इसलिए ये डेवलपमेंट मोड में वेरिफिकेशन आपको करके देती है, ये प्रोडक्शन मोड में ये वाली चीज़ नहीं होती है। तो ये एक तरह का सिक्योरिटी मैकेनिज्म angular का जो आपकी हेल्प करता है शुरू में ही ऐसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में जो हो सकती हैं, हार्ड टू डीबग चीज़ हो सकती है। आप समझ भी नहीं पाओगे कि व्यू व्यू में काम क्यों हो रहा है, यूआई में क्यों हो रहा है, इरेलीवेंट क्यों डेटा आ रहा है, इनकन्सिस्टेंसी क्यों हो रही है। तो इसलिए अगर आप शुरू में ही angular क्या करती है डेवलपमेंट मोड में आपको दे देती है कि भाई यहाँ पे प्रॉब्लम आ सकती है, उसको पहले ही फिक्स कर लो। इससे ये ना हो कि कल को आपकी कुछ बिजनेस लॉजिक पे कोई फ़र्क पड़ जाए यूआई में या कुछ भी ऐसा इरेलीवेंट वर्क ना हो जाए। इसलिए expression change after it has been checked वाला बहुत ज़रूरी होता है, इंपॉर्टेंट होता है यूआई के पर्सपेक्टिव से भी, और साथ में क्या बोलते हैं हम लोग कि एक तरह का सिक्योरिटी मैकेनिज्म जो आपकी इनकन्सिस्टेंसीज, इरेलीवेंट और अन आ, क्या बोलते हैं इंटरप्टेड जो फ्लो होता है उसको मेंटेन करके रखता है। देखिए इस वीडियो में पहले ही मैं बहुत सारे एग्जांपल आपको दे चुका हूँ, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी, इसलिए मैंने कहा था शुरू के वीडियो के शुरू में ही कि इससे आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा, ज्ञान की आपकी वृद्धि होगी इसके अंदर, जो काफ़ी मदद करेगी आपको फ्यूचर में जाकर। जानता हूँ कि वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी, लेकिन आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करते जाएं, शेयर करते हुए जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको आती रहे।
ट्विटर पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, डिस्कॉर्ड पे ज्वाइन कर सकते हैं और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना फैलाएं, क्योंकि ये टॉपिक ही कुछ ऐसा है जो आपकी बहुत ज़्यादा चीज़ों में मदद कर सकता है। और इस वीडियो का जो Source कोड है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, स्लाइड्स भी मिल जाएंगी। मैं मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।